दोस्तो बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे इस YouTube चैनल में और आज के इस वीडियो में यहाँ पर मैं आपसे बात करूँगा एक ऐसे सिरप के बारे में जो पुत्र प्राप्ति कराने वाली आयरवेदिक दवाई है जी हाँ दोस्तो आज के इस वीडियो में यहाँ पर मैं आपसे बात करूँगा इस चरक के M2Tone सिरप के बारे में जो आपको बांजपन है तो उसमें ये छुटकारा दिलाती है गर्बस आई का ये टौनिंग होती है गर्बस आई को ये ताकत देती है तो ये जो M2Tone सिरप है वो completely आयरवेदिक है जो मैलाओ के लिए विविद रोगों में प्रयोग होती है आज के इस वीडियो में यहाँ पर मैं आपसे completely बात करूँगा कि ये जो M2Tone सिरप है उसकी प्राइस और पैकिंग क्या है इसमें कौन-कौन से जड़ी बुटियां डाली गई है यानि कि इस सिरप है जो 200 ml में आती है आप इसे किसी भी medical store से buy कर सकते हैं या फिर आयरवेदिक दुकाने होती है तो वहाँ से भी आप इसको buy कर सकते हैं अब यहाँ पर बात करते हैं कि M2Tone सिरप में ऐसी कौन सी वो powerful जड़ी बुटियां होती है जो गर्बा सै का toning है गर्बा सै को त देती है तो देखिए यहाँ पर मैं आपको स्क्रेन पर दिखा दूँ तो इसमें डाला गया है असोक, लोदरा, हरीता की, सिवलिंगी के बीज, अस्वगंदा, जटामांसी, सतावरी, देवदारू, कसिस भस्मा और नाक के सर जैसे जो सकती साली जड़ी बुटियां डाली गई है उसी की वज़े से यह गर्बसेका टॉनिक के नाम से जानी जाती है दोस्तों ये तो थे M2Tone सिरप की इंग्रीडियन्स यानि कि इसमें कौन-कौन सी जड़ी बुटियां डाली गई है अब यहाँ पर बात करते हैं कि यह जो M2Tone सिरप है उसके फायदे क्या-क्या ह तो मासिक धर्म की अर्णी मेत्ताव को ये दूर कर पीरेट को रेगुलर करने में मदद करती है अत्याधिक रक्तस्त्राव को ये कम करने में मदद करती है बाचपंट से छुटकारा दिलाती है बच्चा होने में लाब होता है पुत्र प्राप्ति होती है गर्बसेका टोनि वाला दर्द को भी ये कम करती है अगर आपका हिमोगलोबिल लेवल जो है वो कम है तो उसमें भी ये सुधार करती है और एनीमिया को दूर करती है हार्मोनल इंबैलेंस के कारण बहुत सारे रोग होते हैं तो उसमें भी ये सुधार करती है स्वेट प्रदर आजकल जो है वो common problem है मैलाओं में यानि कि लूकोरिया की problem है तो उसे भी चुटकारा दिलाने में मदद करती है इसके अलवा endometrium के स्वास्ते में भी ये सुधार करती है अब यहाँ पर बात करते हैं M2-ton syrup के dose के बारे में तो आपको रोजाना लेना है दो चमच दिन में दो बार आप इसे खाने के बाद या फिर पहले भी ले सकते हैं किसी भी उम्र की जो मैला है चाए वो 14 साल की है चाए वो 60 साल की है कोई भी इसको ले सकता है कम से कम 3 मैना इसका लेना है क्योंकि इसको तीन महीना लेने से किसी भी तरह की problem है उसमें राहत मिल सकती है लेकिन अगर आप तीन से छे महीना इसका पूरा course करते हैं तो किसी भी तरह की महीलाओं में जो problem होती है तो उससे छुटकाना दिलाने में ये मदद करती है